क्या सच में अपने IRCTC अकाउंट से दोस्त या रिश्तेदारों के ticket बुक किया तो हो जाएगी जेल? जान लीजिए रेलवे का ये जरूरी नियम। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका YouTube channel tech Rajkumar Das mobile and rail info channel. आप लोगों में काफी लोग वीडियो नहीं देख रहे हैं, पूरे वीडियो देखो और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करो। IRCTC की साइट से टिकट की बुकिंग रेलवे बोर्ड की गाइडलाइंस के मुताबिक होती है। इन नियमों के मुताबिक कोई भी व्यक्ति अपने पर्सनल यूजर आईडी से दोस्तों, फैमिली या रिलेटिव के लिए टिकट की बुकिंग कर सकता है। भारतीय रेलवे से हर दिन करोड़ों लोग सफर करते हैं और इसमें से ज़्यादातर ट्रेन टिकट आज के समय में ऑनलाइन IRCTC के वेबसाइट, mobile ऐप या थर्ड पार्टी साइट से बुक किए जाते हैं। लेकिन क्या आप अपने IRCTC अकाउंट से किसी और का ट्रेन ticket बुक कर सकते हैं? सोशल मीडिया पर बीते दिनों ऐसी खबरें चल रही थीं जिसमें यह दावा किया गया है कि अगर अपने पर्सनल अकाउंट से किसी और का ट्रेन ticket बुक किया तो आपको जेल की सजा तक हो सकती है। लेकिन क्या ये बात वाकई में सच है? आइए जानते हैं ट्रेन ticket बुकिंग से जुड़ा ये जरूरी नियम। रेलवे एक नोट शेयर कर बताया कि IRCTC की साइट से टिकट की बुकिंग रेलवे बोर्ड की गाइडलाइंस के मुताबिक होती है। इन नियमों के मुताबिक कोई भी व्यक्ति अपने पर्सनल यूजर आईडी से दोस्तों, फैमिली या रिलेटिव के लिए टिकट की बुकिंग कर सकता है। ऐसे में सोशल मीडिया पर चल रही ये खबर कि दोस्तों का ट्रेन ticket बुक करने पर आपको जेल हो सकती है, पूरी तरह से निराधार और गलत है। इसमें अगर किसी यूजर ने अपने IRCTC अकाउंट को आधार से लिंक करा रखा है तो वह महीने के 24 टिकट तक बुक कर सकता है। वहीं आधार से लिंक खातों के जरिए आप महीने के 12 ticket बुक कर सकते हैं। क्या कहता है रेलवे का नियम? हालांकि रेलवे ने इसी के साथ ये भी साफ कर दिया कि किसी व्यक्ति द्वारा पर्सनल अकाउंट से ली गई ट्रेन टिकट को कॉमर्शियली नहीं बेचा जा सकता है। रेलवे एक्ट उन्नीस सौ नवासी के सेक्शन 143 के मुताबिक पर्सनल अकाउंट से बुक किए गए टिकट को बेचा नहीं जा सकता है। इसके लिए सख्त सजा का प्रावधान है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करो ताकि आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।